तो ये बच्चों के जहन में जो ये है कि यार मेरी परसेंटेज कम है, मैं अप्लाई नहीं कर सकता, बिल्कुल ऐसा नहीं है भाई। NUST में मैंने जाते हुए देखा है सर, आप यकीन करें मैंने 63 वाले बच्चे को भी जाते हुए देखा है, 60 वाले बच्चों को भी जाते। मैथ्स के अंदर न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग का न्यूमेरिकल दे दिया sir. Newton's law of cooling ना तो मैथ के सिलेबस में है ना तो फिजिक्स के सिलेबस में है, सेकेंडरी फिजिक्स का एक प्रैक्टिकल है जो कि सारे कॉलेज नहीं करा रहे। अब आप सवाल करें मुझसे ये क्यों दिया, पूछे आप मुझसे पूछें
क्यों दिया सर?
सर ये दिया है अटैम्प्ट ना करने के लिए। सर देखिए, अगर हम NUST की तैयारी कर रहे हैं, हमें थ्योरी प्लस कॉन्सेप्ट दोनों पे फोकस करना है। एम सी क्यूज़ तो हैं, देखें ए लेवल्स वाला बच्चा जो आ रहा है उसके पास तो एम सी क्यूज़ ही हैं, एम सी क्यूज़ आते नहीं। जो इंटर वाला बच्चा एम सी क्यूज़ देकर आ रहा है सर, उसके एम सी क्यूज़ का वो कैलिबर नहीं है, बहुत बेसिक बच्चों वाली चीज़ें पूछी जा रही हैं। फिर इसमें चौथी चीज़ जो हम नहीं सोचते सर, टाइम मैनेजमेंट। मैं आपको कहता दो सौ एम सी क्यूज़, एक सौ अस्सी मिनट, टाइम आपने मैनेज नहीं किया, आप गए। NUST में कैलकुलेटर अलाउड नहीं है। डिसिप्लिन सर, जो आपने डिसिप्लिन की बात की ना, ये हमारी ज़िंदगियों में नहीं है। फिर ऐसे मैंने गलती कर दी, अपने टाइम पर NUST का टेस्ट नहीं दिया, तो वो रिग्रेट नहीं होना चाहिए।
अस्सलाम वालेकुम। आज की Edtalk में we have Sir Ahsan Patel with us. Sir क्या हाल है आपके, कैसे हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह।
आ, Sir Ahsan Patel को आप लोग अक्सर सुनते रहते हैं और पढ़ते रहते हैं, इनसे देखते रहते हैं। मैंने सोचा कि आज हम इनके साथ podcast करें और बल्कि it's not just one podcast, हम इंशाल्लाह इनके साथ एक सीरीज़ करेंगे क्योंकि बच्चों की बहुत सारी हमें रिक्वेस्ट आती थी आ, कि सर NED के हवाले से, NUST के हवाले से, IBA के हवाले से, there are so many queries कि जहाँ पे सर का माशाल्लाह बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है। तो मैं चाहूँगा कि बच्चों को हम उस उस हवाले से बहुत गाइड करें। आ, सर सबसे पहले I want you to introduce yourself. आप थोड़ा सा बताएं कि आपने ग्रेजुएशन कहाँ से की, कहाँ से पढ़े और उसके बाद कहाँ कहाँ मुंसलिक रहे और क्या कर रहे हैं।
सर पहले मैंने इंटरमीडिएट कंप्लीट किया, इंटरमीडिएट के बाद फिर मैं फास्ट यूनिवर्सिटी से मैंने बी एस कंप्यूटर साइंस किया, and then right now I am in doing M S maths from Sir Syed University. Maths करने का मुझे एक बहुत शौक़ था, बी एस कंप्यूटर साइंस बस कर लिया। शौक़ मेरा हमेशा से ये था कि यार मैथ्स में कुछ करना चाहता हूँ, बचपन से ही मैथ्स का शौक़ था। फिर कुछ इनहेरिटेंस में भी मैथ्स मिली, मतलब मैं जो हूँ समझ लें अपने फादर का दादा का टेन परसेंट भी नहीं हूँ।
अच्छा,
तो <laughs> मैथ्स एक समझ लें ख़ानदानी सिलसिला रहा है मैथ्स का, तो इनहेरिटेंस में भी मैथ्स मिली है, तो कुछ करना चाहता हूँ मैथ्स के लिए।
सही। तो आप आई मीन आप पैशनेट थे मैथ्स के हिसाब से, चले गए कंप्यूटर साइंस में।
बिल्कुल, बस वो कर लिया, ग्रेजुएशन कर ली, तो समवॉट रिलेट भी करती हैं कंप्यूटर साइंस और मैथ्स की फील्ड, लेकिन ये कि मैथ्स का शौक आता है। फिर बैचलर्स के बाद मास्टर्स जो है मैं इसीलिए मैथ्स में गया।
और आपने बैचलर्स के बाद जो जॉब से स्टार्ट की या जो आप टीचिंग के शोबे से मुंसलिक रहे हैं वो थोड़ा सा हमें अगर आप बताएं।
टीचिंग अगर मैं आपको बताऊं तो मैंने जस्ट आफ्टर माई इंटरमीडिएट मैंने टीचिंग शुरू कर दी थी and I started from first year second year and right after my एक साल जो मैंने गुजारा टीचिंग का, उसके फ़ौरन बाद ही फिर मैं कोचिंग फील्ड में घुस गया और फिर एप्टीट्यूड टेस्ट प्रिपरेशन करवाना शुरू कर दी। तो right after my intermediate I started first year second year teaching as well as aptitude test preparation. फिर उसके अंदर ई कैट किया, NUST किया, फलाना धमाका, जितना भी जितने भी कैट्स हैं ना वो सभी अल्हम्दुलिल्लाह करवाए।
सही। तो तकरीबन कितने अरसे से आप प्रिपरेशन?
तकरीबन सर 2008 से पढ़ा रहा हूँ मैं।
2008 से पढ़ा रहे हैं।
<clears throat> जी 2008 से। उस वक्त जब 2008 में पढ़ाना शुरू किया था तो हमें लगता था यार 2009 में 2010 में हम ये सोचते थे यार ऐसा तुम्हें कौन जानता है, एक दो साल ही हुए तुम्हें पढ़ाते हुए। तो वो टीचिंग के साथ ना सिंस लिखते हुए बड़ा अजीब सा लगता था। सिंस 2008 में बोलता था यार क्या लिखूँ, तो लोग मजाक उड़ाएंगे, लेकिन आज वो सिंस 2008 लिखते हुए एक वर्थ होती है उसकी।
सही। सही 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 सही। अच्छा, मुझे अगर आप थोड़ा सा ये बताएं कि आपने मेनली कराची में ही पढ़ाया होगा यकीनन,
जी पढ़ाया तो मैंने जी Physical क्लासेस जो भी मैंने ली हमेशा से कराची में ली।
जो जो फिज़िकल अगर मैं बात करूं तो किन किन इदारों से आप वाबस्ता रहे हैं?
मेनली मेरा ताल्लुक़ रहा है, वैसे तो मेरे बारे में टीचिंग कम्युनिटी ही कहती है कि अहसन पटेल साहब ने घाट घाट का पानी पिया हुआ है। शायद ही कराची का मैंने कोई इलाका छोड़ा जहाँ मैंने नहीं पढ़ाया है। मैंने मलीर में भी पढ़ाया है, मैंने डिफेंस में भी पढ़ाया है, मैंने कोरंगी में भी पढ़ाया है, मैंने औरंगी में भी पढ़ाया है, एफ बी एरिया, गुलशन जौहर, अल्हम्दुलिल्लाह कोई इलाका छोड़ा नहीं। तो जिसमें मेनली अनीस हुसैन एक इदारा रहा है, मैं मुंसलिक रहा हूँ उनसे, टाइम कॉलेजिएट इदारा रहा है।
अनीस हुसैन कितने अरसे आप?
अनीस हुसैन मैंने ज्वाइन किया 2010 में एंड तकरीबन तकरीबन 2020 तक, कोविड से पहले तक मैंने 10 साल मैंने अनीस हुसैन में पढ़ाया, जिसमें ई कैट और NUST मैं पढ़ाता रहा हूँ और टाइम कॉलेजिएट में पढ़ाता रहा, अभी भी पढ़ा रहा हूँ।
सही। दस साल आपने तकरीबन। ठीक है। ठीक।
टाइम कॉलेज में first year second year E CAT, अपने भी ट्यूशन सेंटर रन किए जिसके अंदर first year second year E CAT भी पढ़ाया, आदम जी में पढ़ाया, उसके अलावा मॉर्निंग में कॉलेजेस पढ़ाए।
सही।
फिर मैं इंटरमीडिएट से शिफ्ट कर गया ए लेवल्स की साइड और ओ लेवल्स की साइड, तो वो अपनी जगह है। जो इंटर का जैसे आप कहते हैं ना कि जो चार्म है पढ़ाने का वो अपना अलग है। ए लेवल्स में चला गया वहाँ का अलग चार्म है।
जी जी।
एप्टीट्यूड एक अलग दुनिया है।
बिल्कुल।
तो कुछ लोग समझते हैं कि भाई सेम दुनिया नहीं, भाई बिल्कुल अलग दुनिया है।
सही।
ई कैट और NUST इंटर बिल्कुल अलग दुनिया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह एक अरसे तक पढ़ाता आ रहा हूँ।
और ऑनलाइन सर आपने कब से शुरू किया, जैसे आप My Inter Academy से वाबस्ता हुए?
ऑनलाइन सर ऑनलाइन बहुत सारे लोगों ने तो खैर कोविड के बाद शुरू किया, लेकिन मैं समझ लें कि तकरीबन 2016 से ऑनलाइन पे आ चुका था।
सही।
मैंने यूट्यूब के थ्रू शुरू किया था।
अच्छा अच्छा। सही।
उस वक्त लोग मेरा मजाक उड़ाते थे कि यार ये क्या कर रहे हो, ऑनलाइन कौन पूछेगा, ऑनलाइन ऑनलाइन तो भाई सिर्फ खेल कूद होता है, ये फेसबुक वेसबुक होता है, ये ऑनलाइन पढ़ाई वढ़ाई नहीं होती। तो खैर बाहर तो ये सब चीज़ें आ चुकी हैं, वक्त के साथ यहाँ भी चेंज आ रहा है। कोविड की वजह से बहुत फैसिलिटेट हुआ है ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम और पेरेंट्स भी एक्सेप्ट कर रहे हैं इस चीज़ को।
सही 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 सही। लेकिन बाकायदा तौर पे आपने My Inter Academy से ऑनलाइन, यानी जो प्रॉपर एक
बिल्कुल बिल्कुल। प्रॉपर कह सकते हैं कि My Inter Academy ने मुझे एक प्लेटफॉर्म दिया ऑनलाइन, जिसके अंदर मैं प्रॉपर ऑनलाइन बच्चों की प्रिपरेशन करवा रहा हूँ।
सही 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 सही। अच्छा सर, आपको पता है कि आज का जो टॉपिक है वो NUST से मुतालिक है। बहुत सारे बच्चे Pakistan में, शायद लाख से ज़्यादा बच्चे आ, आ, कह सकते हैं जो हर साल अपीयर होते हैं NUST के एडमिशन्स के लिए।
बिल्कुल कह सकते हैं।
NUST के कैंपसेस मुख्तलिफ़ जगहों पे हैं। आ, आज की podcast में हम बात करेंगे उन बच्चों के हवालों से कि जो NUST के लिए प्रिपेयर करते हैं। अच्छा सर, NUST के हवाले से अमूमन जो मिथ होता है वो ये होता है कि इस यूनिवर्सिटी की फ़ीस बहुत हाई है। अच्छा, हाई के साथ साथ वो इसलिए फ़ील होता है क्योंकि अगर आप इस्लामाबाद जाएंगे तो आप रीलोकेट होंगे, हॉस्टल होगा, आपके बहुत सारे ख़र्चे बढ़ेंगे। तो उसके हवाले से मुझे थोड़ा सा गाइड करें कि क्या कोई मिडिल क्लास फैमिली का बच्चा या लोअर मिडिल क्लास फैमिली का बच्चा क्या इस यूनिवर्सिटी को सोच सकता है या सोच ही नहीं सकता?
सर देखिए, अगर हम फ़ीस की बात करें तो पर सेमेस्टर तकरीबन डेढ़ लाख वन सिक्सटी के आसपास ये फ़ीस है इनकी पर सेमेस्टर। सर पर सेमेस्टर का मतलब है अगर इसको आप छः महीने पर डिवाइड करें तकरीबन पच्चीस हज़ार महीना बनता है। एक अच्छी Quality education मैं समझता हूँ पच्चीस हज़ार में अगर आपको कोई दे रहा है तो इस महंगाई के ज़माने में इससे सस्ता क्या होगा। और सर प्रायोरिटी की बात होती है, ठीक है।
अभी हम प्राइवेट universities की बात कर रहे हैं।
हाँ, प्राइवेट universities की बात।
मेरे सुनने वाले जो उसको गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से कंपेयर कर रहे हैं, आप उसको प्लीज़ फ़ीस को उससे।
हाँ हम्म। देखिए सर, Pros and Cons है ना प्राइवेट यूनिवर्सिटी में। देखें आज के ज़माने की ज़रूरत बन गई है, एसी चाहिए, ठीक है, और फिर आपको कंफर्टेबल कुर्सियाँ भी चाहिए, फिर आपको प्रोजेक्टर फैसिलिटी भी चाहिए, ये सब चीज़ें चाहिए।
सही है, सही है,
गवर्नमेंट में हम ये चीज़ें नहीं देख पाते, इतना इतना नहीं देख पाते।
सही सही है,
प्राइवेट यूनिवर्सिटी इन सारी चीज़ों पे फोकस कर रहा होता है, करिकुलर बाहर भेजना, एफ आई पीज़, इसमें जो हमारे टीचर्स हैं फिर वो हाईली पेड टीचर्स, बड़े बड़े टीचर्स। सर मैं ये समझता हूँ कि वर्थ it है।
सही है।
और लेकिन सर मैं कहता हूँ अगर आपका फोकस है ना NUST, और खुदा ना खास्ता आपको उधार भी लेना पड़ जाए, भाई चार साल के लिए उधार ले लो।
और यकीनन सर इसमें तो मेरिट बेस्ड स्कॉलरशिप्स होंगी और ये सारे ऑप्शन मौजूद होंगे।
बिल्कुल है, बिल्कुल है सर। यूनिवर्सिटी खुद भी लोन दे रही है, यूनिवर्सिटी खुद स्कॉलरशिप भी दे रही है, एच ई सी की ऐसी खासी स्कॉलरशिप है।
सही है,
और ख़ुद आ, आप अगर अपने ख़ानदान में भी उधार ले लेते हैं सर, चार साल बाद आपकी इतनी वर्थ होगी सर, आप छः महीने में लौटा देंगे, क्योंकि NUST की जो आपकी जब जॉब लगेगी ना, आप छः महीने में पैसे लौटा देंगे।
सही है, सही है,
तो मैं ये समझता हूँ कि वो वर्थ it है।
सही है, सही है, सही है,
और बहुत सारे लोग ऐसे करते भी हैं, यूनिवर्सिटी से भी लोन ले लेते हैं, यूनिवर्सिटी कर्ज़ हसना दे देती है कि भाई आप चार साल बाद पे बैक कर दें तो हम आपको डिग्री आपकी दे देंगे, आपको वो ट्रांसक्रिप्ट दे देते हैं, ट्रांसक्रिप्ट आपकी जॉब लग जाती है, और उसके बाद आपको जब अपनी डिग्री चाहिए तो आप अपना पे बैक करें, डिग्री ले जाएं।
सही सही है।
तो सर मैं आपकी बात से ये समझाऊँ ख़ास तौर पे उन स्टूडेंट्स के लिए कि जो फ़ीस की बुनियाद पे आ, अपने जहन में एक फ़िल्टर लगा लेते हैं कि हम NUST नहीं जा सकते, ऐसा होना नहीं चाहिए।
जा सकते।
There are so many options available और NUST चूँकि वर्थ करती है इंजीनियरिंग ट्रेड्स के लिए, तो लाजमी तौर पर उसको फ़ीस की बुनियाद पे रिजेक्ट नहीं करना चाहिए।
हम्म हम्म। बिल्कुल सर, और जब आपके नाम के साथ NUST जुड़ा हुआ है, मैं ये समझता हूँ ट्यूशन्स पढ़ाकर कुछ पॉकेट आप अपनी जमा कर सकते हो, पेरेंट्स की हेल्प कर सकते हो। डेढ़ लाख देना है, आप पचास हज़ार मिला दो उसमें। महीने के अगर आप दस बारह हज़ार भी निकालते हो, पंद्रह हज़ार भी निकालते हो, क्योंकि NUST का नाम आपके साथ जुड़ा हुआ है, आप साइड ट्यूशन्स से कुछ कमा सकते हो और वो आप अपने पेरेंट्स को पे कर सकते हो, हेल्प हो जाएगी।
तो मैं मेरा पहला सवाल ये कि NUST इतना अहम क्यों है और NUST की क्या ख़ास बात है?
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगा कि NUST है क्या एक्चुअली। बहुत सारे बच्चों को तो यही नहीं पता कि NUST है क्या। देखिए, NUST National University of Science and Technology, Pakistan में कमोबेश पंद्रह से बीस कैंपस मौजूद हैं, जिसमें Karachi, Quetta, Islamabad, Risalpur, Pindi and the list goes on. Semi private इदारा है, ठीक है, जो कि एक्चुअल गवर्नमेंट का इदारा है और प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन उसको रन कर रही है। फोर्सेस के अंडर ये इदारा है। अच्छा, हमारे यहाँ नॉर्मली ये है कि जो इदारे फोर्सेस के अंडर चल रहे हैं, वो हमने ये देखा है नॉर्मली ट्रेंड में कि बहुत अच्छे चल रहे हैं वो। तो इसमें एक बड़ा आंसर फोर्सेस का ये है कि फोर्सेस उस इदारे को बहुत अच्छा लेकर चल रही हैं NUST को।
डिसिप्लिन,
डिसिप्लिन, सर जो आपने डिसिप्लिन की बात की ना, ये हमारी ज़िंदगियों में नहीं है। तो NUST के अंदर डिसिप फोर्सेस के अंदर हम्म
कम से कम फोर्सेस के अंदर कोई चीज़ हो ना हो, लेकिन ये जो डिसिप्लिन का फैक्टर है इस ये अनमैच्ड है।
हम्म मतलब आप समझ लें ये फोर्सेस की तरफ से जो सिविलियंस के लिए NUST जो वर्क कर रहे हैं, ये मतलब सिविलियंस के लिए बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं। अब सर NUST के जो हम बात करते हैं कि इसकी पोजीशन क्या है, सर वर्ल्ड में टॉप 500 में आ रही है, एशिया में टॉप हंड्रेड में आ रही है, Pakistan में टॉप थ्री में आ रही है और काफ़ी अरसे तक तो टॉप मोस्ट रही। सर NUST का टॉप रहने का बहुत बड़ा रीज़न ये है कि वो फॉलो करते हैं मॉडर्न करिकुलम। ठीक है, कुछ universities जो हमारे पास हैं मशहूर भी हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वहाँ से आप काम जो करके इंडस्ट्री में निकल रहे हैं तो इंडस्ट्री बोल रही है भाई तुम्हें तो कुछ आता ही नहीं है। तो बच्चा ये सोचा है चार साल मैंने फिर क्या किया, मैंने अपना टाइम ज़ाया किया। खुदा ना खास्ता ऐसा नहीं कि उस, उस यूनिवर्सिटी की वर्थ नहीं है, लेकिन उस यूनिवर्सिटी की इंडस्ट्री के लिहाज से वर्थ नहीं बन रही। लेकिन जब हम NUST को कंपेयर करते हैं तो NUST क्योंकि मॉडर्न करिकुलम पे काम कर रहा है, भाई वो सौ साल पुरानी चीज़ पचास साल पुरानी चीज़ भी पढ़ा रहा है, उसने अपना करिकुलम मेंटेन रखा हुआ है वर्ल्ड के हिसाब से, उसके ऊपर जो दुनिया के स्टैंडर्ड्स हैं उसके हिसाब से मेंटेन किया हुआ है, तो इसलिए वो टॉप जा रही है। फिर नंबर ऑफ़ पी एच डीज़ वहाँ के, फिर वहाँ का जो अपना उनका एजुकेशन क्राइटेरिया है, फिर करिकुलर एक्टिविटीज़ में बहुत आगे NUST। आपको वॉलीबॉल की टीम उनकी आप देख लें, उनकी आप फुटबॉल देख लें, क्रिकेट देख लें, आप उनका मतलब कराटे देख लें और वो जिम्नास्टिक्स देख लें, मतलब ओवरऑल वर्किंग कर रहे हैं वो, सिर्फ आपकी एजुकेशन पे वर्किंग नहीं कर रहे।
ओवरऑल।
आप उसके स्विमर्स देख लें, NUST बेहतरीन एक्स्ट्रा करिकुलर पे भी काम कर रहा है। डिबेट कॉम्पिटिशन्स और आप उठा के देख लें, उनके इवेंट्स उठा के देख लें, बेहतरीन काम कर रहे हैं। और सिर्फ ऐसा ही नहीं कि एक ही कैंपस, सारे कैंपस पे वर्किंग हो रही है। और फील्ड्स की सबसे पहले अगर हम बात करें तो NUST में फील्ड्स बहुत ज़्यादा हैं। ये वजह भी है कि भाई बच्चा बहुत ज़्यादा अप्लाई करता है, तो जो बच्चा अप्लाई नहीं कर रहा है मैं कहूँगा भाई NUST में अप्लाई करो। ये एक बहुत बेहतरीन यूनिवर्सिटी जो कि आपको एक बेहतरीन फ्यूचर दे सकती है। फील्ड्स की अगर हम बात करें, electrical, mechanical, civil, chemical, computer, ये तो सब करवा रहे हैं, लेकिन आप देखें मॉडर्न कौन सी फील्ड्स हैं, मैकाट्रॉनिक्स।
अच्छा, रोबोटिक्स ख़ास तौर पे, मैकाट्रॉनिक्स,
जी, मैकाट्रॉनिक्स सिर्फ ज़ैबिस्ट और NUST करवा रहा है, शायद एक आध और भी करवा रहा हो, लेकिन मेनली NUST इस पर फोकस कर रहा है। ज़ैबिस्ट भी काफ़ी टाइम से फोकस कर रहा है। फिर इसके बाद आप आ जाएँ कंप्यूटर की, सिर्फ एक कंप्यूटर साइंस फील्ड नहीं है, उसके अंदर डिफरेंट फील्ड्स निकल रही हैं, साइबर सिक्योरिटी निकल रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस निकल रहा है, ये उभरती हुई फील्ड्स हैं जिसके नियर फ्यूचर में आपको एक बेहतरीन नज़र आएगा फ्यूचर।
सही है।
फिर उसके अलावा एवियोनिक्स, एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग, <clears throat> तो ये जो फील्ड्स हैं, मेटलर्जिकल और आपका मटेरियल और आपका पेट्रोकेमिकल और भी डिफरेंट फील्ड्स हैं जो कि प्रोवाइड कर रहा है NUST।
एरोनॉटिकल, सही
और इसके जो कैंपसेस हैं वेरी करता है कैंपस टू कैंपस, जैसे कराची में सिर्फ इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल है, रिसालपुर की सिविल इंजीनियरिंग मशहूर है, एरोनॉटिकल मशहूर है, पिंडी की सिविल मशहूर है, इस्लामाबाद की कंप्यूटर्स मशहूर है। तो कैंपस टू कैंपस वेरी, और ये मशहूर भी स्टूडेंट्स ही करते हैं।
सही सही है।
ऐसा नहीं है कि भाई कोई क्राइटेरिया डिफरेंट है, वहाँ का टीचर हल्का है, यहाँ का टीचर भारी है, ऐसा कुछ नहीं है।
मतलब सर मैं आपको थोड़ा सा मैं थोड़ा सा बताऊँ, मेरे जहन में हमेशा से मिथ ये रहा है, और जो मैं स्टूडेंट्स से भी बात करता हूँ, जहन में यही आता है कि अगर NUST जाना तो इस्लामाबाद जाना है।
स्टैंडर्ड मेंटेन है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, बच्चों के जहन में ये है और इसके पीछे कई रीज़न्स हैं। वो ये समझते हैं कि शायद इनका कोई मेन कैंपस है इस्लामाबाद।
ये यही जहन में आता है कि हेड ऑफिस है, मेन कैंपस है, यही असल कैंपस है।
देखिए इसमें बहुत बड़ा पॉइंट जो किरदार है ना, वो है हॉस्टल का। देखिए हॉस्टल के प्रोज भी हैं, कॉन्स भी हैं, लेकिन जो सबसे बड़ा फ़ायदा मैं ये समझता हूँ कि आप स्टडी फोकस्ड होते हो, आप अपने दोस्तों से दूर हो, आप अपने माहौल से दूर हो, दोस्तियों दोस्तों से, रिश्तेदारियों से, शादियों से, इन सब चीज़ों से दूर हो, तो आपका फोकस होता है पढ़ाई पे, हंड्रेड परसेंट होता है।
हंड्रेड परसेंट फोकस पढ़ाई में,
तो और फिर आप ऑन कैंपस मौजूद होते हो और सारी चीज़ें आपके कैंपस के करीब होती हैं, तो आप स्टडी पे ज़्यादा फोकस कर रहे होते हो। फिर करिकुलर एक्टिविटीज़ वहाँ पर यह है कि क्योंकि फील्ड ज़्यादा हैं, बच्चे ज़्यादा हैं, कराची में कंपेयर करें दो फील्ड्स, इस्लामाबाद में कई सारी फील्ड्स हैं, तो वो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की वजह से भी करिकुलर एक्टिविटीज़ वहाँ थोड़ी ज़्यादा हो जाती हैं, फैकल्टी थोड़ी ज़्यादा है। यहाँ पर दो फील्ड्स हैं तो फैकल्टी थोड़ी कम है, लेकिन स्टैंडर्ड वही है। आप ये मत समझें कि यार वो वाला कैंपस भारी है, ये वाला कैंपस हल्का है। तो किसी भी कैंपस को भारी या हल्का जो प्रायोरिटी बनाते हैं वो बच्चे बनाते हैं। और फिर ये है कि वहाँ पर एक ये कि सर थोड़ा मौसम वेदर भी मैं समझता हूँ कि मैटर करता है। इस्लामाबाद में सर एक ठंडा माहौल है, कराची हाँ प्लेजेंट माहौल है, फॉरकास्ट ज़्यादातर रेनी जैसा होता है या क्लाउडी होता है तो वो चीज़ें सर अफेक्ट करती हैं आपके माइंड को कहीं ना कहीं लाशऊरी में होती हैं आपके ऊपर।
प्लेजेंट। जैसे ग़ुलाम इसहाक यूनिवर्सिटी जी के, अब वो बनी हुई ऐसी लोकेशन के ऊपर है चोटी पे कि मतलब
बिल्कुल सर बेहतरीन। वो आप दे, आप देखें कि वो चारों तरफ से जो है ना बंद बंद है वो चारों तरफ पहाड़ है उसके तो हाँ दिल करता है आपका।
यानी उसका एनवायरनमेंट ही इतना खूबसूरत है कि डेफिनेटली उसका इम्पैक्ट दिल करता है।
अब आप कड़कती हुई धूप में आप बच्चे को बोलें ज़रा कराची की गर्मी में निकलो क्वेटा की गर्मी में निकलो तो फिर वो एक अलग सा माहौल होता है।
सही है, सही सही। तो इसीलिए ये जो बात है कि इस्लामाबाद कैंपस मेन कैंपस है, दर हकीकत वजह ये नहीं है, बल्कि वजह ये है कि वहाँ एनवायरनमेंट हॉस्टल की वजह से और दीगर मौसम की वजह से, दीगर चीज़ों की वजह से वो ऐसे फैक्टर्स हैं जो उसको बेहतर बना रहे होते हैं।
हम्म हम्म। जी जी। सर मैं नहीं समझता कि एजुकेशन में कोई फ़र्क है। मैंने आपसे बार बार कहा ना कि टीचर्स में कोई फ़र्क नहीं है, स्टैंडर्ड सेम मेंटेन है। आप अप्लाई करें, आप करा आप टीचिंग के लिए अप्लाई करें, कराची में अप्लाई करें, आप पेशावर में अप्लाई करें, क्वेटा में अप्लाई करें, रिसालपुर में अप्लाई करें, तरीक़ाकार सेम है, उनका सिलेक्शन क्राइटेरिया भी सेम है, इवन स्टूडेंट्स के लिए भी सेम क्राइटेरिया है, तो इसमें कोई फ़र्क नहीं है। ये प्रायोरिटी बच्चे ने सेट की हुई है।
आ, सर मैं आपकी बात को बिल्कुल सेकंड करूँगा। मैं 2006 के अंदर कैम्ब्रिज गया था एक कॉन्फ्रेंस में यूके, और कैम्ब्रिज जब मैं गया था तो मेरी आंखें खुल गई थी। उसकी वजह ये है कि वो एक शहर है जो स्टूडेंट्स के लिए आबाद किया गया है। वो पूरा शहर, अभी आपने बात की कि एक यूनिवर्सिटी है, हॉस्टल है, चीज़ें हैं, तो एक एनवायरनमेंट है।
अच्छा। हम्म।
अब सोचिए एक शहर है जो शहर फ़कत और फ़कत यूनिवर्सिटीज़ का शहर है, कॉलेजेस का शहर है, और वहाँ पे जो मैंने एनवायरनमेंट देखा, उस एनवायरनमेंट के अंदर जो इनोवेशन थी, जो रिसर्च थी, वो ऐसी थी कि वहाँ वाक़तन जाके महसूस हुआ, दिल चाहा के यहाँ पे रुक के इंसान पढ़े।
क्या बात है। हम्म।
तो डेफिनेटली एनवायरनमेंट का बहुत बड़ा इम्पैक्ट होता है। अच्छा सर, हमने ये बात कर ली कि Pakistan में इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज़ के अंदर NUST is considered as one of the best university in Pakistan,
जी बिल्कुल, वन ऑफ द बेस्ट हम कहेंगे इंजीनियरिंग के लिए वन ऑफ द बेस्ट है।
ख़ासतौर पे इंजीनियरिंग की जगह में
ऑल्दो उन्होंने बिजनेस स्कूल भी स्टार्ट किया है, उसके हवाले से हम बाद में बात कर लेंगे, लेकिन इंजीनियरिंग को अगर हम देखें तो one of the best है।
one of the best
और सर काम कर रहे हैं, मुल्क के लिए काम कर रहे हैं। मतलब यहाँ से जो ग्रेजुएट्स निकल रहे हैं sir all over the world है। कनाडा क्या, यूएसए क्या, जर्मनी क्या, जितने आप यूरोप के मुल्क उठा लें, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, सर दुनिया भर में फैले हुए NUST के ग्रेजुएट्स। सर वर्थ है उनकी। जब वो स्टूडेंट NUST से निकलता है या किसी और यूनिवर्सिटी से निकलता है सर, उसकी खुद एतमाद ही अलग है, मतलब उसका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो सर वो आसमान पर है <clears throat> जो NUST का ग्रेजुएट है।
यकीनन। और मैं हम मुसलसल न्यूज़ में देखते रहते हैं कि जब NUST के जो अंडर ग्रेड स्टूडेंट्स हैं वो जब मुख्तलिफ़ दुनिया भर में Pakistan में मुकाबलों पे जाते हैं तो अमूमन हम देखते हैं कि उनकी पोजीशंस वो सिक्योर करते हैं।
सर इनके एफ आई पी आप देखें। हम्म। हम्म।
तो ये तो है,
उसमें मेन रीज़न क्या है, करिकुलर को वो मद्देनज़र रखे हुए हैं, सिर्फ एजुकेशन नहीं रखी हुई उन्होंने जब <clears throat> बिल्कुल जब तो तरक्की कर रहे हैं, जब तो टॉप में आ रहे हैं वो।
सही है, ओवरऑल पर्सनैलिटी डेवलप करते हैं। सही। अच्छा सर, हम बात करेंगे कि हमने ये बात कर ली, अब कौन सा बच्चा NUST जाने के लिए एलिजिबल है?
सर NUST में जाने के लिए हर वो जो बच्चा एलिजिबल है जिसकी फर्स्ट ईयर में <clears throat> और ए लेवल्स में जो इक्विवेलेंसी है वो सिक्सटी परसेंट अबव है।
प्री इंजीनियरिंग का वो बच्चा कि जो इंजीनियरिंग डिसिप्लिन में जाना चाहता है,
प्री इंजीनियरिंग, प्री इंजीनियरिंग अगर वो इंटरमीडिएट साइड से है तो फर्स्ट ईयर में उसकी सिक्सटी परसेंटेज मिनिमम होनी चाहिए। अगर वो ए लेवल्स ओ लेवल्स की साइड से आ रहा है, तो वो ए लेवल्स कर रहा है, तो उसका जो इक्विवेलेंसी है वो सिक्सटी परसेंट अबव होनी चाहिए।
ठीक है,
अच्छा, खुदा न खास्ता इंटरमीडिएट वाले साइड की बात कर रहे थे, ए लेवल्स में तो उन्होंने सख्त रखा हुआ है इसको। अगर इंटर साइड पे बच्चा सिक्सटी परसेंटेज भी नहीं ला पाया, फिफ्टी परसेंटेज है उसके पास, तो कंप्यूटर साइंस के लिए एलिजिबल है,
इंजीनियरिंग डिसिप्लिन के लिए नहीं लेकिन कंप्यूटर साइंस के लिए एलिजिबल है,
कंप्यूटर साइंस के लिए एलिजिबल है। और जो उनकी सोशल साइंसेस की फील्ड्स हैं, बी एस मैथमेटिक्स है या बी एस फिजिक्स है, उसके लिए एलिजिबल है।
ठीक है।
अच्छा, फिर भी इंजीनियरिंग के लिए भी एलिजिबल हो जाएगा अगर वो अपने कॉलेज जाए, एक होप सर्टिफिकेट बनवा ले प्रिंसिपल से कि भाई हमें अपने बच्चे से होप है, ये अभी स्कोर नहीं कर पाया लेकिन ये सेकेंड ईयर के अंदर अच्छा स्कोर कर लेगा, कंडीशनल एडमिशन मिल सकता है उसको।
अक्यूमुलेटिव सिक्सटी, ठीक है, ठीक है।
तो ऐसा नहीं है कि वो एलिजिबल नहीं है। फिर बच्चों के जहन में ये है कि सर मेरी तो परसेंटेज नहीं है। बहुत सारे बच्चों के जहन में यार सर वो NUST में तो हमारा हो ही सकता है, क्यों सर मेरी सिक्सटी फाइव परसेंटेज है, मेरी सिक्सटी फोर परसेंटेज है। भाई आपसे किसने कहा? सीधी सीधी कैलकुलेशन है सर, सेवेंटी फाइव परसेंट वो देख रहे हैं आपका टेस्ट, ट्वेंटी जी सर, और ट्वेंटी फाइव परसेंट देख रहे हैं वो आपके एकेडमिक्स।
एंट्रेंस टेस्ट, सही है,
सर ट्वेंटी फाइव परसेंट कुछ भी नहीं है। लेट से एक बच्चा कंसिडर करते हैं एट्टी परसेंटेज, एक बच्चा कंसिडर करते हैं सिक्सटी परसेंटेज। सर एट्टी परसेंटेज का सिर्फ पच्चीस परसेंट काउंट होगा, वो बनता है बीस मार्क्स। ठीक है सर, जो सिक्सटी परसेंटेज है उसका आप निकालें पच्चीस परसेंट तो वो निकलता है पंद्रह मार्क्स।
सही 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 सही
तो भाई ये डिफरेंस कितना है, सिर्फ पाँच मार्क्स।
सही।
तो ये
असल डिफरेंस तो एंट्रेंस टेस्ट का बनेगा।
बिल्कुल सर, ये पाँच मार्क्स का डिफरेंस जो सिक्सटी वाला बच्चा है, ये पाँच मार्क्स का डिफरेंस मेरा ख्याल है बड़े आराम से पूरा कर सकता है, वो टेस्ट में अच्छा स्कोर कर ले।
सही
तो अगर लेट से ये एट्टी वाला है, ये सिक्सटी वाला है, और एट्टी और सिक्सटी वाला अगर ये स्कोर लेकर आता है वन ट्वेंटी और ये स्कोर लेकर आता है वन फोर्टी, तो सर कमो बेश बराबर है, एग्जैक्ट सेम पोजीशन पे खड़े हुए हैं।
सही।
तो आप देखें वो सिक्सटी परसेंटेज बीस परसेंट नीचे था, लेकिन उसमें टेस्ट में बीस मार्क्स ऊपर ले लिए, इसने टेस्ट में बीस मार्क्स कम लिए, बराबर आ गए हैं।
सही।
तो ये बच्चों के जहन में जो ये है कि यार मेरी परसेंटेज कम है, मैं अप्लाई नहीं कर सकता, बिल्कुल ऐसा नहीं है भाई। और NUST में मैंने जाते हुए देखा है सर, आप यकीन करें मैंने सिक्सटी थ्री वाले बच्चे को भी जाते हुए देखा है, सिक्सटी वाले बच्चे को भी जाते हुए देखा है, लेकिन टेस्ट की प्रॉपर तैयारी पे, फिर वो आए बाएँ शाई नहीं कि भाई बस बैठ गए, अच्छा कर लिया, देख लिया, वो वाला सीन नहीं है।
क्योंकि जब 75% उसका रेशियो होगा तो डेफिनेटली उसके लिए अगर तैयारी अच्छी नहीं होगी तो आपका मेजर इम्पैक्ट ही आप लूज़ कर जाएंगे, चाहे आपने 85 परसेंटेज क्यों इंटरमीडिएट में हासिल ना की हो।
हम्म। हम्म सर अगर आपने इवन नाइन्टी परसेंटेज भी ली और टेस्ट में अगर आप सौ भी स्कोर नहीं कर पाए तो किसी काम की नहीं नाइन्टी परसेंटेज।
सही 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 सही।
चाहे आप किसी भी बोर्ड का, चाहे तमाम तर बोर्ड इसमें बराबर हैं, कोई कोटा सिस्टम नहीं है, कोई शहर का नहीं है कि भाई पंजाब के बच्चे इतने होंगे, ए लेवल्स के बच्चे इतने होंगे, कोई नहीं है।
सही। सही।
आप अमेरिका से पढ़ कर आए हो आ जाओ, आप कनाडा से पढ़ कर आए हो आ जाओ, आप कराची बोर्ड के हो, ज़ियाउद्दीन बोर्ड के हो, के पी के बोर्ड के हो, कोई कोटा सिस्टम नहीं है, open merit for all.
कोई कोटा, कोई वाह, यानी किसी भी जगह Pakistan का या पाकिस्तानी बच्चा दुनिया भर का
Even बाहर से भी, बाहर का पढ़ा हुआ बच्चा भी, ओवरसीज़ भी, और जो बाहर का स्टूडेंट है वो भी, कोई तजाद नहीं है, सब इक्वल पे खड़े हुए हैं। बस जो आपने अपना और हाँ, जो आपने अपना इंटरमीडिएट किया या ए लेवल्स किया या जो भी आपने एजुकेशन की, उसका ट्वेंटी फाइव परसेंट देखा जाएगा और सेवेंटी फाइव परसेंट आपका टेस्ट का देखा जाएगा।
मेरिट अचीव करना है। सही। अच्छा सर, इसमें अब हमने जब बात शुरू की टेस्ट की, तो मुझे बताया कि टेस्ट के अंदर कौन कौन से कंपोनेंट्स इसमें होते हैं, कौन कौन से सब्जेक्ट्स हमारे पास इसमें होते हैं, वो थोड़ा सा बताइएगा।
सर सबसे पहली चीज़ तो ये कि NUST अपने टेस्ट में फेडरल बोर्ड को फॉलो करता है, तो ये चीज़ हमारे सिंध बोर्ड वाले बच्चे को बड़ी हिट करती है।
क्योंकि उसके सिंध टेक्स्ट बोर्ड के अंदर उसका जो स्कोप है वो डेफिनेटली
सर सिलेबस कंप्लीशन की अगर हम बात करें तो federal board, Balochistan board, K P K board और पंजाब बोर्ड, ये सब एक पेज पर हैं और किसी वजह से सिंध बोर्ड एक तरफ है।
पंजाब बोर्ड
ट्वेंटी परसेंट सिलेबस का डिफरेंस है, <clears throat> twenty to twenty five percent, मतलब सफ़ों में खड़े हुए हैं और सिंध बोर्ड वाले पहली दूसरी सफ़ में खड़े हुए हैं, पहली सफ़ में नहीं खड़े हुए। तो इसका मतलब है सिंध बोर्ड वाले को थोड़ी और मेहनत करनी है पहली सफ़ में जाने के लिए। समझ रहे हैं मेरी बात?
ट्वेंटी फाइव परसेंट उसने पढ़ा ही नहीं है,
पढ़ा ही नहीं है, फर्स्ट टाइम पढ़ेगा ज़िंदगी में, देखेगा पहली दफ़ा, तो उस पर थोड़ी उसको ज़्यादा मेहनत करनी है। लेकिन सिंध से भी बहुत सारे बच्चे, इवन सक्खर तक के बच्चे, खैरपुर तक के बच्चे, हैदराबाद के बच्चे, ऐसे नहीं सिर्फ कराची के बच्चे, NUST में जाते हुए देखें, पर डिटर्मिन, लेकिन डिटर्मिनेंट बच्चे। सर वो सुबह से शाम तक बैठ के वो फिर दो तीन महीने सिर्फ पढ़ रहा है, उस कोई और काम नहीं कर रहा। मेरा स्टूडेंट दो हज़ार चौदह पंद्रह का नुमान नाम का बच्चा है, मुझे नाम भी याद है उस बच्चे का। सर लिटरली जब मैं उसको पढ़ाता था ना, मैं तंग था, यार कितना पूछेगा यार, कितना पूछेगा सर, <clears throat> लहू <laughs> एक वर्ड इस्तेमाल करूँ तो मैं लहू।
जान खा गया।
सर उस पर बुरा लगता था, लेकिन सर खुशी के आंसू आ गए उस दिन जब NUST का रिज़ल्ट आया है। वो अपने पेरेंट्स के पास उसने कॉल नहीं की, उसके ताल्लुक शायद मेरे ख्याल शायद खैरपुर से था या लड़काना से था। सर उसने मुझे कॉल की है, उसने मुझे कॉल किया, उसने कहा सर लहू बात कर रहा हूँ। <laughs> मैं उसको मुंह पे बोलता था यार तू लहू है मेरा, तो मैंने उसका नाम ही लहू रख दिया था। कह सर लहू बात कर, मैं हंस पड़ा। मैंने कहा भाई क्या खुशखबरी है, NUST का रिजल्ट आया है। कह सर आपके स्टूडेंट का हो गया। सर खुशी के आंसू थे मेरे, क्योंकि एक तो सर ये प्रिविलेज्ड एरिया से था, इतनी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती। सर वो बच्चा वे बैक फ्रॉम देयर आया कराची में, उसने अपनी अकोमोडेशन के मसले हल किए, छः महीने उसने यहाँ तैयारी की, ये फ़लाना बुक फ़लाना बुक पकड़। सर एम सी क्यूज़ की चार दो बुकें सॉल्व की थी उसने फेडरल बोर्ड की।
मुश्किलात थी।
सर आप उसकी बुक उठा के देखते हैं रंग बिरंगी, पिंक हाईलाइटर, येलो हाईलाइटर। मैंने कहा भाई दो दो हाईलाइटर कि सर येलो वो हैं जो कम इंपॉर्टेंट हैं, पिंक वो हैं जो सर मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। मैंने कहा यार ये वर्किंग कर रहा है बच्चा। सर NUST में उसका स्कोर आया तकरीबन वन फिफ्टी प्लस ना, और स्कोर की अगर हम बात करें तो वन फोर्टी प्लस पे तो आपका एडमिशन सिक्योर हो जाता है। जो हम इस्लामाबाद कैंपस की बात कर रहे थे, क्योंकि बच्चे ही हाइप क्रिएट करते हैं, हर बच्चे की प्रायोरिटी में इस्लामाबाद कैंपस, इस्लामाबाद कैंपस, इस्लामाबाद कैंपस, समझ लें टॉप वन फिफ्टी टू हंड्रेड जो है इस्लामाबाद के एच ट्वेल्व कैंपस जाते हैं। तो उसके लिए आपको समझ लें one sixty, one fifty five score करना है। स्टूडेंट्स के सर माशाल्लाह मेरे वन सेवेंटी तक का स्कोर है, जो कि लास्ट से लास्ट है। मेरे पास क्रेडो कॉलेज है ए लेवल्स का, वहाँ के स्टूडेंट्स थे, अब्दुल हसीब था गालिबन, और एक और था बच्चा अहमद करके, उसके वन सिक्सटी प्लस स्कोर्स थे। तो दोनों अल्हम्दुलिल्लाह बैठे हुए हैं NUST में, और आज भी याद करते हैं, कहते हैं सर मज़ा आ गया। ऑल दो ए लेवल्स के बच्चे थे। अच्छा ए लेवल्स वाले बच्चों को और परेशानी, पहली सफ़ में पंजाब बोर्ड, के पी के बोर्ड, फेडरल बोर्ड वाले खड़े हुए हैं, दूसरी सफ़ में सिंध बोर्ड, बेचारे ए लेवल्स वाले बच्चे तीसरी सफ़ में खड़े हुए हैं। क्यों सर?
क्यों?
उन्होंने जो कंटेंट पढ़ा है अपने ए लेवल्स में वो फोर्टी परसेंट डिफर करता है फेडरल बोर्ड से, तो उनकी मेहनत और ज़्यादा बढ़ जाएगी।
मेरा तो ये ख्याल था कि शायद ए लेवल्स वालों के लिए ज़्यादा फेवरेबल होगा।
सर कंटेंट का डिफरेंस है,
अच्छा, कंटेंट का डिफरेंस है।
कंटेंट का डिफरेंस है सर। वहाँ पर जो वो चीज़ पढ़ रहे हैं वो यहाँ फेडरल बोर्ड में नहीं है। कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जो वहाँ पढ़ रहे हैं वो यहाँ नहीं है। सर उन्होंने पढ़ लिए, लेकिन क्योंकि ये फेडरल बोर्ड को फॉलो कर रहे हैं तो इधर नहीं है, तो इनको पढ़ने पड़ेंगे। जो इधर हैं और उनके पास नहीं वो भी पढ़ने पड़ेंगे, और जो उधर उन्होंने एक्स्ट्रा पढ़ ली वो किसी काम के नहीं है। समझ रहे हैं आप मेरी बात?
सही। अच्छा सर, अ, अगर हम बात करें फील्ड सिलेक्शन की।
सर सॉरी आपकी बात काट रहा हूँ, टेस्ट के हवाले से मैं सॉरी कंपोनेंट्स बताना भूल गया।
हाँ हाँ हाँ, हम बात कर रहे थे कंपोनेंट्स की।
हाँ सर दो सौ एम सी क्यूज़ हैं। सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि NUST के अंदर दो सौ एम सी क्यूज़ आ रहे हैं। देखें सर मैं आपको तीन घंटे दूँ दो सौ एम सी क्यूज़ दूँ, मैं टाइम भी आधा कर दूँ, एम सी क्यूज़ भी आधा कर दूँ, डेढ़ घंटा दूँ सौ एम सी क्यूज़ दें, तो टाइम आधा हो गया। लेकिन आप मुझे बताएं कि एग्जॉशन नहीं बढ़ी? <clears throat> अगर टाइम कम हो गया तो एग्जॉशन कम हो गई। तीन घंटे में दो सौ एम सी क्यूज़, एग्जॉशन ज़्यादा, पसीने टपक रहे हैं, आपका दिल चाह रहा है यार बस ख़त्म हो टेस्ट, लेकिन डेढ़ घंटे में आप सौ एम सी क्यूज़ आप मैनेज कर लेते हो। तो NUST का सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है।
टाइम ड्यूरेशन प्लस उसके ऊपर स्ट्रेस
हाँ, क्योंकि किसी भी यूनिवर्सिटी का आप टेस्ट उठाएं सौ एक सौ बीस एम सी क्यू से ज़्यादा नहीं है। NUST में तो तीन घंटे, तीन घंटे आपने बैठना है सर, एक स्ट्रेस है तीन घंटे बैठना। मैं आपको बोलूँ ज़्यादा तीन घंटे यहाँ बैठ जाओ और एक पेपर लेके बैठ जाओ कर लो।
और मुसलसल बम्बार्डमेंट हो रही हो।
हाँ, वो सवालात उसके जहन में वो एक समझ लें ट्रॉमा में आ जाता है। वो तीन घंटे बाद तो उसको रिलैक्स होने में एक दो घंटे लग जाते हैं पेपर के बाद। <clears throat> तो अब टेस्ट में क्या आ रहा है सर, दो सौ एम सी क्यूज़ हैं, दो सौ एम सी क्यूज़ में एट्टी एम सी क्यूज़ मैथ्स के, सिक्सटी एम सी क्यूज़ फिजिक्स के हैं, थर्टी एम सी क्यूज़ केमिस्ट्री के हैं अगर आपका इंटर ए लेवल्स केमिस्ट्री से है, थर्टी एम सी क्यूज़ कंप्यूटर के हैं अगर आपका इंटर ए लेवल्स कंप्यूटर से है, ट्वेंटी एम सी क्यूज़ इंग्लिश के हैं <clears throat> और ten M C Qs general intelligence के हैं। जनरल इंटेलिजेंस वो कॉम्बिनेशन कह रहे हैं I Q plus basic maths को। तो ये हमारे दो सौ एम सी क्यूज़ हैं जिसमें आप देखें कि मेजर चंक मैथ्स और फिजिक्स के पास है। एट्टी और सिक्सटी कितना बन गया, वन फोर्टी। तो अगर आप इसी को सही तरीके से फोकस कर लें, ऐसा नहीं कि बाकी पर फोकस छोड़ दें, लेकिन अगर आप मैथ्स और फिजिक्स पर सही से फोकस कर लें तो कोई शक नहीं कि आप एडमिशन टेस्ट अच्छे से क्लियर कर सकते हैं।
मैथ्स तो दोनों जगह आ गया ना सर, एक खुद भी आ गया मैथ्स
हाँ, बेसिक मैथ्स दस नंबर का आई क्यू के साथ, और एडवांस में भी जो है समझ लें एट्टी क्वेश्चन हैं।
और आई आई क्यू के साथ भी।
फिर सबसे बड़ा मसला ये बच्चे समझते हैं कि यार NUST का देखें टेस्टिंग क्राइटेरिया और डिफरेंट क्यों कर देता है उसको। अब एन से कंपेयर करें, कराची यूनिवर्सिटी से कंपेयर करें, वहाँ पर एक ट्रेंड बना हुआ है क्वेश्चंस का, न्यूमेरिकल्स आ गए आपके पास, थियोरेटिकल क्वेश्चन आ गए। सर यहाँ कोई ट्रेंड नहीं है, यहाँ आपको न्यूमेरिकल बहुत थोड़े नज़र आएंगे, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन भर के नज़र आएंगे, थ्योरी भरपूर नज़र आएगी, और सर पाँच दस क्वेश्चन तो ऐसे होंगे जो मैं भी फर्स्ट टाइम देखूँगा, जो मुझे भी दस पंद्रह मिनट लेंगे समझने के लिए। सर आप अंदाज़ा करें, एक मिसाल देता हूँ, आज से तकरीबन छः साल पहले मैथ्स के अंदर न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग का न्यूमेरिकल दे दिया। Sir Newton's law of cooling ना तो मैथ के सिलेबस में है ना तो फिजिक्स के सिलेबस में है, सेकेंडरी फिजिक्स का एक प्रैक्टिकल है जो कि सारे कॉलेज नहीं करा रहे। अब आप सवाल करें मुझसे ये क्यों दिया, पूछे आप मुझसे पूछें।
क्यों दिया सर?
सर ये दिया है अटैम्प्ट ना करने के लिए। अब आपने ये क्या बात हुई सर? ऐसे क्वेश्चन दिए जाते हैं बच्चे को उलझाने के लिए कि यार वो इस क्वेश्चन में लग जाए, बच्चे की आदत है वो अपनी इज्जत बना लेता है, मुझे क्वेश्चन करना है, वो उस क्वेश्चन के चक्कर से बात, अगर उस क्वेश्चन में उसने पंद्रह मिनट ज़ाया कर दिए, एक एमसीक्यू के लिए सर कितने मिनट हैं? देखिए सर दो सौ एम सी क्यूज़ हैं,
One point nine five something.
बिल्कुल बिल्कुल तकरीबन पचास सेकंड पचपन सेकंड।
हाँ,
अब उस सवाल में उसने पंद्रह मिनट ज़ाया कर दिए, यूनिवर्सिटी अपने मकसद में कामयाब हो गई।
यानी वो सिर्फ बच्चे को यहाँ नहीं जांच रहे कि उसको आता कितना है, बल्कि वो ये देख रहे हैं कि बच्चे की पर्सनैलिटी, एटीट्यूड, बिहेवियर कैसा होगा टेस्ट को अटेम्प्ट करने में।
<clears throat> हम्म जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो वो सवाल अटेम्प्ट नहीं करना आपने, क्यों अटेम्प्ट नहीं करना? वो आपके बाकी सवाल छुड़वा देगा ना भाई। अब आप एक बात बताएं मुझे, <clears throat> अगर उसमें आपने पंद्रह मिनट लगा दिए, आपके पंद्रह क्वेश्चन रह गए, बीस क्वेश्चन रह गए, तो आप तो वैसे ही पीछे रह गए।
सही है।
तो ऐसे पाँच दस क्वेश्चन आपने छोड़ देने हैं। और वो तजाद करते हैं क्वेश्चन उन बच्चों में सर जो एलीट हैं, जो जीनियस हैं। सर NUST का हाईएस्ट स्कोर जो मैंने अपनी लाइफ में सुना है, पढ़ाया नहीं है मैंने उसे, one ninety eight out of two hundred. Sir alien बच्चा होगा वो, अब आप सोचें दो सौ में से वन नाइन्टी एट लेकर बैठा है टॉप पोजीशन नंबर वन, अंदाज़ा करें आप। तो यूनिवर्सिटी क्या कर रही है, ऐसे क्वेश्चंस दे रही है ताकि जो बिल्कुल एलीट है तजाद हो सके। सर देखें जब हम मार्क्स पे आते हैं ना तो वन एट्टी से ऊपर चंद होंगे, वन सेवेंटी से ऊपर थोड़ी फ्रिक्वेंसी बढ़ जाएगी, जैसे जैसे आप मार्क्स कम करेंगे फ्रिक्वेंसी बढ़ जाएगी। तो अब जब हम वन थर्टी पे पहुँचेंगे ना तो सिर्फ वन थर्टी के ऊपर ही पचास बच्चा है। <clears throat> अब एडमिशन लेना है टी-, अ, यूनिवर्सिटी ने, तो वो जो पचास बच्चा है, हो सकता है पच्चीस बच्चों से हमारी यूनिवर्सिटी के एडमिशन फुल हो गए, तो जो बाकी पच्चीस बच्चा है वो तो रोएगा ना कि यार मेरी भी तो वन थर्टी मार्क्स थे। तो फिर उसका वो क्या देखेंगे, एकेडमिक, कि यार परसेंटेज इसकी कितनी ऊपर कितनी नीचे है। तो कहने का मकसद ये है कि वो बेसिकली ज़्यादा मार्क्स में हमारे कम फ्रिक्वेंसी वाले बच्चे होंगे, तो वो मुश्किल क्वेश्चन इसलिए डाल रहे हैं ताकि वो तजाद कर सकें, यार इसमें जीनियस बच्चा कौन सा है उसको हम उठा लें, हम तजाद कर सकें। क्योंकि अगर हम सारे क्वेश्चन एक जैसे दे देंगे तो सबके वन सेवेंटी आ जाएंगे। समझ रहे हैं आप इस बात को?
सही सही
तो वो एक स्प्रेड करने के लिए डाटा को वो एक मुश्किल क्वेश्चन पाँच दस डालते हैं,
सही। अच्छा सर, इसके साथ साथ जो मैं समझाऊँ वो मैं ये समझाऊँ कि अगर 150 प्लस स्कोर है, दैट्स मीन कि आपने एक अच्छा स्कोर किया है, आ, और 200 का टोटल इसका वो है, आ, तीन घंटे का है, 200 एम सी क्यूज़ आएंगे इसके अंदर।
कह सकते हैं। हम्म, हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
आपने बताया इसके चार कंपोनेंट्स हैं, सब्जेक्ट्स, पांच सब्जेक्ट्स हैं इसके, आपने बताया कि उन एरियाज पे इसकी टेस्टिंग होगी।
पाँच।
अच्छा सर, फील्ड सिलेक्शन के लिए परसेंटेज कितनी अहम होती है पासिंग?
सर देखें, ये सारा का सारा जो हाइप बनाता है स्टूडेंट बनाता है। लेट से एक लाख बच्चा अप्लाई कर रहा है, पच्चीस हज़ार बच्चे ने फर्स्ट प्रायोरिटी पे लिख दिया सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, आगे लिख दिया एच ट्वेल्व कैंपस, तो अब ऑटोमेटिकली नंबर वन पे हो गया ना वो।
कंप्यूटर साइंस, सही है, ऑटोमेटिकली फील्ड वो चली गई सर।
अब लेट से सर सिर्फ पच्चीस हज़ार बच्चों ने ही इलेक्ट्रिकल सेलेक्ट किया, कराची कैंपस सेलेक्ट किया, लेकिन उसको रखा छठी प्रायोरिटी या सातवीं प्रायोरिटी पे, तो ऑटोमेटिकली वो लो प्रायोरिटी पे चला गया।
सही है, सही है,
तो इनका कोई अपना एक मैकेनिज्म है जो कि ये रिवील नहीं करते, लेकिन मोस्ट लाइकली वर्किंग इसी तरीके से कर रहा होता है कि वो जो जितनी हाइप होती है उसको टॉप पे रख देते हैं, इसकी लो हाइप होती है उसको वो नीचे कर देते हैं।
सही है, सही है,
इस तरह का एल्गोरिथम है उनका।
सही सही सही। अच्छा सर, मैं वापस आऊँगा टेस्ट की तरफ। आ, सर टेस्ट के अंदर ना हमारे पास डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स हैं, डिफरेंट फ़िरके हैं।
हम्म
एक फ़िरका वो ये कहता है कि कॉन्सेप्ट्स अच्छे होने चाहिए, एक कहते हैं कि नहीं भाई थ्योरी भी आपकी स्ट्रांग होनी चाहिए।
हम्म हम्म।
सर NUST के लिए क्या चीज़ ज़्यादा मैटर करती है?
सर देखिए, अगर हम NUST की तैयारी कर रहे हैं, हमें थ्योरी प्लस कॉन्सेप्ट दोनों पे फोकस करना है।
एम सी क्यूज़ तो हैं। देखें ए लेवल्स वाला बच्चा जो आ रहा है उसके पास तो एम सी क्यूज़ ही नहीं है, एम सी क्यूज़ आते नहीं। जो इंटर वाला बच्चा एम सी क्यूज़ देकर आ रहा है सर, उसके एम सी क्यूज़ का वो कैलिबर नहीं है, बहुत बेसिक बच्चों वाली चीज़ें पूछी जा रही हैं। फिर इसमें चौथी चीज़ जो हम नहीं सोचते सर, टाइम मैनेजमेंट। मैंने आपको बताया दो सौ एम सी क्यूज़, एक सौ अस्सी मिनट, टाइम आपने मैनेज नहीं किया, आप गए। NUST में कैलकुलेटर अलाउड नहीं है। आप सोचिए मैथ्स वाला बच्चा कैलकुलेशन कर रहा है, इंटीग्रेशन कर रहा है, डिफ्रेंशिएशन कर रहा है, फिर इसके न्यूमेरिकल कर रहा है, अब साइंटिफिक नोटेशन आ गई हैं, उसमें आप बताएं मिर्चें मैं खिला दूँ और पानी देना बंद कर दूँ तो क्या करेगा बेचारा। <clears throat> कैलकुलेटर नहीं है, कैलकुलेशन तेज़ करनी पड़ेगी। तो पांचों चीज़ों चीज़ों पर फोकस करना है, नहीं करेंगे टेस्ट क्लियर नहीं कर पाएंगे। और टेस्ट की तैयारी के लिए मैं समझता हूँ बुक रीडिंग बहुत ज़रूरी है। शायद एन के लिए ज़रूरी नहीं होगी, सर सैयद वगैरह के लिए, के यू के लिए ज़रूरी नहीं होगी, लेकिन NUST के लिए बुक रीडिंग बहुत ज़रूरी है। मैंने बताया ना, नुमान पहुंचा, मार्किंग की है सर उसने। सर पंजाब बोर्ड की बुक के, फेडरल बोर्ड की बुक की लाइंस आ जाती हैं as it is ditto copy, तो वही कर सकता है जिसने बुक रीडिंग की है। सर आप सिर्फ कैलकुलेशन बेस्ड बात करें तो आपके सौ मार्क्स आ सकते हैं। अगर आप पूरे हंड्रेड परसेंट मार्क्स लेकर आएँ सिर्फ कैलकुलेशन बेस पे तो आपके सौ मार्क्स आएंगे। बुक रीडिंग नहीं की आप एक सौ दस, एक सौ बीस से ऊपर नहीं जा सकते। एक सौ बीस मुश्किल बता रहा हूँ आपको <clears throat> क्योंकि सर मैंने इतने साल से पढ़ा रहा हूँ, बच्चों के रिजल्ट्स देखे ना सर, बच्चे जो पहुँचे हैं वो इस तरीके से पहुँचे हैं। सर आज एज अ टीचर हम भी अगर कोई किताब की चीज़ें पढ़ते हैं, हमें भी दो चीज़ें नई नज़र आती हैं, तो जो स्टूडेंट के लिए तो सर फिर सब कुछ नया है, तो उसको फोकस करना पड़ेगा। फिर फेडरल बोर्ड और की बुक, पंजाब बोर्ड की बुक के अंदर जो अपने क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चंस भी हैं, वो भी सॉल्व करने हैं। <clears throat>
अच्छा सर, हम बात करते हैं कि हमने टेस्ट की बात की, फील्ड्स की बात की, इसकी तैयारी अब जो टाइम रह गया है उसमें कैसे कर सकते हैं?
सर टाइम बहुत कम रह गया है। देखिए NUST के तीन टेस्ट होते हैं। एक टेस्ट आता है दिसंबर में जिसको हम नेट वन कहते हैं। NET stands for NUST entrance test. NET one, खुदा ना खास्ता आपका टेस्ट अच्छा नहीं होता, आप नेट टू दें। कब दें भाई? मार्च अप्रैल में आता है। वो अच्छा नहीं हुआ, दोबारा कब दें? नेट थ्री में दें। नेट थ्री कब है भाई? जुलाई के मिड में। अब हमारे पास टाइम बहुत शॉर्ट रह गया, पूरा फर्स्ट ईयर है, पूरा सेकेंड ईयर है, आई क्यू भी देखना है। इंग्लिश जो है वो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर वाला थोड़ी है, वर्बल है। Sentence correction, sentence completion, critical reading, ये सब चीज़ें, वो कैप। तो सर इन सब चीज़ों पर फोकस करने के लिए यू नीड टाइम. सर अगर मुझे दस फ्लोर की बिल्डिंग खड़ी करनी है और मैं यहाँ पर सौ मज़दूर लगा दूँ तो लेट से छः महीने में बन रही है, तो ऐसा नहीं हो सकता कि मैं छः सौ मज़दूर लगा दूँ और वो एक महीने में बन जाए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें डिपेंडेंट होती हैं। मैं बिल्डिंग की मिसाल बच्चों को इसलिए देता हूँ कि भाई पहले फ्लोर की छत सूखने में ही तीन दिन ले लेगी, <clears throat> बाकी काम तो छोड़ो, दस फ्लोर लगाने हैं तो तीन दिन भी लगाए तो एक महीने में तो छतें सूखेंगी, बाकी काम कहाँ से होगा। तो सर <clears throat> जो बच्चे ने थ्योरी की तय लगाई है, उस तय लगाने के बाद उसको कॉन्सेप्ट की तय लगानी, फिर एमसीक्यूज़ की भी तो तय लगानी है।
सही है।
थ्योरी कॉन्सेप्ट पे वर्किंग कर ली, लेकिन वो अपने आप को असेसमेंट नहीं कर रहा है, जज नहीं कर रहा है, एमसीक्यूज़ नहीं कर रहा, तो वो उसकी तैयारी इतनी अच्छी नहीं हो पाएगी। तो उस कम टाइम में उसने अपना शेड्यूल मेंटेन करना है उसने, और उस शेड्यूल मेंटेन में उसने सारे सब्जेक्ट्स को प्रॉपर ध्यान देना है। बुक रीडिंग प्लस एमसीक्यूज़, ये सारी चीज़ें उसको करनी पड़ेंगी, तब जाके उसकी अच्छी तैयारी होगी। और टाइम क्योंकि कम है तो I think it is the right time to start. We are all some somewhat late हैं, but it's never late to start. ठीक है, हम अभी भी शुरू करेंगे तो बहुत अच्छी तैयारी हम कर सकते हैं, भरपूर तैयारी कर सकते हैं। बस थोड़ा ये थोड़ा सा फोकस करना पड़ेगा। बच्चों के जहन में यार हमारा इंटर डिस्टर्ब होगा, ए लेवल डिस्टर्ब होगा। देखें जिन लोगों के टारगेट्स होते हैं ना, तो फिर वो बीच में हर्डल्स नहीं देखते। जब वो आप हर्डल्स को सोचोगे, देखोगे, तो फिर अपने टारगेट तक नहीं पहुंच सकते आप। अगर अभी आप NUST जाना चाहते हो, NUST को आपने अपना टारगेट बनाया हुआ है, तो आपको थोड़ी सी परेशानी होगी, अपनी दोस्तियाँ कम करनी पड़ेंगी, Facebook, टिकटॉक, यूट्यूब थोड़ा कम करना पड़ेगा, खेल कूद कम करना पड़ेगा, थोड़ा पढ़ाई पे फोकस ज़्यादा करना पड़ेगा, लेकिन टारगेट तक तो पहुँच जाओगे। इस तरीके से मैनेज करना पड़ेगा।
सही। आ, अच्छा सर, ये तो हमने बात की कि टाइम कम है, आ, तो इसकी प्रिपरेशन की क्या स्ट्रेटजी हो सकती है, हम कैसे इसको प्रिपेयर कर सकते हैं इतने लिमिटेड टाइम के अंदर, अगर कुछ आप इसके ऊपर टिप्स दे सकें।
सर लेट से मैथ्स के हमारे पास अट्ठाईस चैप्टर हैं।
ठीक है।
अगर हम एक हफ्ते में दो से तीन चैप्टर निपटाएं, अच्छा कम बेश फिजिक्स के कोई दस बाईस हैं, बीस बाईस हैं, केमिस्ट्री के कोई इसी तरह बीस के आसपास हैं। मेरा सब्जेक्ट मैथ है, इतना मुझे पता नहीं डिटेल कि कितने जो है ना चैप्टर्स हैं। तो सर एक हफ्ते में अगर दो से तीन चैप्टर को फोकस करते हैं तो टाइमली तैयारी हो सकती है, लेकिन उसमें theory, concept and then MCQ साथ में। हमारे इंटर वाले बच्चे थोड़ा एम सी क्यूज़ से घबराते हैं, नहीं सर एम सी क्यूज़ नहीं करेंगे हम, तबीयत ख़राब हो जाती है, नोजिया फील होता है उनको एम सी क्यूज़ से, तो वो एम सी क्यूज़ वाला पोर्शन उनको करना है, तब जाके वो अच्छी तैयारी कर पाएंगे। और बार बार मैं बुक रीडिंग की बात कर रहा हूँ, तो वो बहुत ज़रूरी है सर। असेसमेंट ज़रूरी है, मॉक टेस्ट दें, पास पेपर्स पे फोकस करें। यूनिवर्सिटी अपने पास पेपर्स नहीं निकालती, बच्चों से रिक्रिएट होते हैं, मार्केट में मौजूद हैं बहुत सारे, तो उन पास पेपर्स पे फोकस करें, आपको आइडिया होगा कि क्वेश्चंस किस तरीके के एग्जाम में आते हैं, तो उससे और बेहतर तैयारी हो सकती है।
अच्छा सर, हम टेस्ट की बात कर रहे थे, तो टेस्ट के अंदर अब जब हमें तैयारी करनी है तो हमारे पास आ, क्या बच्चा खुद पढ़ सकता है या उसको अकेडमी ज्वाइन करना ज़रूरी है?
सर जितने खौफनाक मनाजिर मैं आपको NUST के टेस्ट के हवाले से दिखा चुका हूँ, तो क्या आपको अभी भी लगता है कि सेल्फ़ तैयारी हो सकती है?
आ, सर मैंने बाज़ स्टूडेंट्स को देखा है आ, कि जिन्होंने सेल्फ के ऊपर वो गए हैं,
बिल्कुल किया। देखें, मुनज़्ज़म होना ज़रूरी है बच्चे को, एक प्रॉपर शेड्यूल होना ज़रूरी है उसका, जो कि आज के बच्चे में हम देख नहीं पाते। अगर आप मुझसे ये सवाल शायद दस साल पहले करते तो मैं आपसे कहता हाँ यार सेल्फ़ तैयारी हो जाएगी।
अब बहुत मुश्किल हो गया है।
सर अपने टाइम में मैंने NUST की तैयारी की थी और मैं इसी स्कूल ऑफ थॉट से था कि यार मैं सेल्फ़ तैयारी कर लूँगा, लेकिन सर मैं पीछे रह गया। मेरा स्कोर उतना अच्छा नहीं आया, मेरा मेरिट नंबर चार हज़ार साढ़े चार हज़ार आया। अल्लाह ताला ने उस टाइम मुझे NUST तो नहीं भेजा, लेकिन NUST में भेजने वाला बना दिया।
सही।
इतने सारे स्टूडेंट्स भेजे सर। उसमें जो हाई परसेंटेज है बच्चों की पहुंचने की, मैं समझता हूँ मोर देन नाइन्टी फाइव परसेंट वो बच्चा है जो किसी इदारे से तैयारी कर रहा है। सेल्फ के लिए सर उसको एक प्रॉपर शेड्यूल मेंटेन करना पड़ेगा। बीच में सर बहुत सारे इश्यूज आते हैं। इश्यूज़ क्या आते हैं यार, ख़ानदान में शादी आ गई, सबसे बड़ा शादियाँ बहुत हो रही हैं सर Pakistan में। दूसरा मसला, दावतें आ रही हैं, अभी देखें बीच में बकरा ईद आएगी, NUST के टेस्ट में आसपास बकरा ईद आएगी, फिर आप ये देख रहे हैं बीच में सेकेंडर का एग्ज़ाम भी आ रहा है, ए लेवल का एग्ज़ाम भी आ रहा है। तो शेड्यूल कैसे मेंटेन करेगा? अगर शेड्यूल मेंटेन कर लेता है तो मैं समझता हूँ कि कर लेगा। चलें शेड्यूल मेंटेन कर लिया, असेसमेंट कैसे करेगा अपना? टेस्ट किसको देगा? अपने आप को, बहन भाइयों को। उनके पास अपना टाइम नहीं है, वो अपनी एजुकेशन में लगे हुए हैं, पेरेंट्स के पास अपना टाइम नहीं है, तो एक मुश्किल काम है।
मतलब हो सकता है लेकिन फिर उसके लवाज़मात हैं।
इम्पॉसिबल तो नहीं कहूँगा सर मैं, इम्पॉसिबल तो नहीं है, मैं ये नहीं कहूँगा कि इम्पॉसिबल है, लेकिन मुश्किल काम है। अगर आप डिसिप्लिन से नहीं चलेंगे तो आपको लगेगा तो सही, बच्चे सोचते बहुत कुछ हैं, हम ज़िंदगी में सोचते बहुत कुछ हैं, लेकिन हम टारगेट पे पहुंच नहीं पाते, तो टाइम आपका क्यों ज़ाया हो। ऐसे बहुत सारे बच्चे देखे हैं, एक साल Self-study में ज़ाया कर दिया, अगले साल तैयारी करने आ रहे हैं। सर वो पिछले साल हमने सोचा था खुद कर लेंगे, कर नहीं पाए, अब सर दोबारा से कर रहे हैं। साल ज़ाया हो गया ना सर, साल वापस नहीं आएगा सर।
सही सही सर, लेकिन इसमें एक परेशानी आती है। देखें आप, हमने बात की फ़ीस की, यूनिवर्सिटी की आपने बात की कि वहाँ पे स्कॉलरशिप, लोन, कर्ज़ हसना, डिफरेंट चीज़ें मौजूद होंगी।
हम्म,
लेकिन जब हम अकेडमीज़ की बात करते हैं सर, आप ख़ुद देखें ना कि पचास हज़ार, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार टेस्ट की प्रिपरेशन के लिए देना, जबकि यहाँ पे कोई लोन कर्ज़ हसना नहीं है।
हम्म,
तो सर ये ये एक बड़ा चैलेंज होता है एक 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 मिडिल क्लास फैमिली के लिए।
बिल्कुल सही बात है
मैं जानता हूँ कि यकीनन इस पर रिस्पॉन्ड ये होगा कि वर्थ इट है तो करना चाहिए, वो अपनी जगह है, लेकिन सर ये एक माशरे का एक बड़ा चैलेंज बन जाता है।
सर। देखें, अकेडमीज़ काफ़ी टाइम से वर्किंग कर रही हैं और universities में पहुंचाती भी रही हैं।
लेकिन उनकी एक कॉस्ट होगी, चीज़ें होंगी, वो अपनी जगह, मैं उससे इनकार नहीं कर रहा, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि ये एक ऐसा चैलेंज है कि जो अमूमन बच्चा फेस कर रहा होता है।
हम्म। सर देखिए मैं ये समझता हूँ इसमें जब से ये कोविड वाली कंडीशन आई है तो इससे पहले तो बिल्कुल भी नहीं पढ़ते थे बच्चे ऑनलाइन, लेकिन मैंने ये देखा है कि ऑनलाइन में फ़िज़िकल के मुकाबले में फ़ीस काफ़ी कम है। इसमें हम My Inter Academy की ही बात कर लेते हैं। सर अगर हम कंपेयर करें तो तकरीबन वन इस टू फोर का फ़र्क है या वन इस टू फाइव का फ़र्क है फ़ीस में। My Inter Academy मेरे ख्याल है कोई पंद्रह अठारह हज़ार चार्ज कर रहा है, तो अब आप देखें पचास हज़ार से कंपेयर करें तो एक बहुत बड़ा डिफरेंस है। तो मैं ये समझता हूँ कि Affordable फ़ीस है।
देखिए सर, खैर ये तो इदारे की चूँकि बात हो जाएगी, आ, वो मकसद नहीं था। My Inter Academy खोलने का मैं सिर्फ अगर मैं बात करूँ तो इसका मकसद यही था कि हम आ, वो जो दो बड़े चैलेंज हैं जिसकी वजह से बच्चे को Quality education नहीं मिल पाती, एक अफोर्डेबिलिटी और एक एक्सेसिबिलिटी।
हम्म। हम्म।
बच्चा सक्खर का है, खैरपुर का है, कराची आएगा, फिर तैयारी करनी पड़ेगी।
सर कराची वाले बच्चे के पास तो फिर एक जन्नत लगी हुई है भाई कोचिंग की, जो इंटीरियर से आ रहा है कह रहा है सर कुछ है ही नहीं।
जी जी। अच्छा सर, और ख़ुद कराची के अंदर भी देखा जाए, एक बच्चा नॉर्थ कराची से निकल के गुलशन कैंपस की, मैं आपको ख़ुद बताता हूँ सर, लास्ट ईयर हमारी एक स्टूडेंट थी, उसने सिर्फ इसलिए ड्रॉप किया एक मशहूर कोचिंग एकेडमी और एप्टीट्यूड टेस्ट प्रिपरेशन, उसकी वजह ये थी कि वो सफूरा गोठ से अंदर एक लोकेलिटी में शिफ्ट हुई थी और उसका वहाँ से आने की जो आ, जो वैन थी वो पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ चार्ज कर रही थी, दस पंद्रह हज़ार रुपये।
उफ,
तो अब वहाँ से आना ख़ासतौर पर लड़कियों के लिए, और फिर वो टाइम तो ख़ुद कराची के अंदर स्टूडेंट के लिए बड़ा चैलेंज है।
मुश्किल काम है।
तो मेरी तमाम एकेडमी से ये रिक्वेस्ट होगी कि ख़ास तौर पे ख़ास तौर पे मैं जानता हूँ कि ये एक बड़ा चैलेंज है, आ, वो लोग भी बड़े बड़े इदारे चलाते हैं तो उनको भी इदारे चलाने के लिए एक एक फ़ंड की रिक्वायरमेंट है।
हम्म। बिल्कुल सर।
अगर हम उनके एंगल से देखें, हम तो एक एंगल से जब देखना शुरू करते हैं तो हम दूसरा एंगल बिल्कुल कंसिडर नहीं करते, तो यकीनन उनके लिए भी चैलेंज होता है। आ, लेकिन साथ ही साथ मेरी ये रिक्वेस्ट होगी कि कम से कम कम से कम तालीम के मामले में आ, कुछ ऐसी सूरत हाल डेफिनेटली निकलनी चाहिए कि कोई भी बच्चा इस बुनियाद पर ड्रॉप ना करे कि एकेडमी उससे दूर थी या महंगी थी। आ, तो जब My Inter Academy शुरू किया उसका बुनियादी मकसद यही था कि कम से कम कम से कम हम किसी भी बच्चे को, और आप यकीन जानें हमने बहुत सारे बच्चों को हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप भी दी है।
ज़बरदस्त सर।
आ, और उसका मकसद यही था कि कम से कम कम से कम अगर वो डिज़र्व करता है और हम और हम समझते हैं कि उसको कामयाबी तक पहुंचाने के लिए अगर हम किसी तरह से ज़रिया बन सकते हैं तो हमें बिल्कुल बनना चाहिए।
खैर
बेहतरीन सोच है सर।
और ये हम सबकी सोच है, यकीनन आप आप हमारे साथ काम कर रहे हैं, ये आपकी और आपके बग़ैर और टीचर्स की मदद के बगैर ये पॉसिबल ही नहीं है।
सिस्टम है सर पूरा।
ये पूरा सिस्टम बनता है। आ, हमारी सोच कितनी खूबसूरत क्यों ना हो, लेकिन जब तक टीचर उसमें पार्टनर नहीं बनेगा तब तक ये सोच एप्लीकेबल नहीं होगी, क्योंकि टीचर उसमें रुकावट बन सकता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल सही कह रहे हैं। मेन कंपोनेंट है sir teacher.
Teacher main component, teacher रुकावट बन सकता है, कहता है आपको तो बहुत अच्छे ख्यालात होंगे लेकिन आपके ख्यालात के लिए मेरी क्यों कुर्बानी कर रहे हैं। तो यकीनन इसमें ये पूरा सिस्टम बना ही ऐसे कि जहाँ पे टीचर की भी सोच यही थी, इदारे की भी ये सोच थी, साथ काम करने वाले तमाम लोगों की सोच यही थी कि कम से कम कम से कम कम से कम।
हम्म।
और मैं समझता हूँ कि जो आपने हमें हेल्प की ख़ास तौर पे, जो पूरा आपने हमें स्कॉलरशिप का पूरा सिस्टम बना के दिया और आपने कहा कि इस इस तरह से हम मज़ीद इसको बाकायदा एक प्रोसेस बना सकते हैं, पॉलिसी बना सकते हैं, तो वो हमारे लिए बड़ा हेल्पफुल हुआ है।
हम्म।
और अगर कोई भी सुनने वाला बच्चा है वो किसी भी लेवल की उसको सपोर्ट चाहिए तो कम से कम My Inter Academy पे मैं जो यहाँ बैठा हूँ और हमारे साथ Sir Ahsan Patel बैठे हैं, कम से कम हम इस बात को इंश्योर कर सकते हैं कि आपको ये दो बड़े चैलेंज, हमें खुशी होगी कि हम इसको एड्रेस कर सकें। सर मैं वापस आता हूँ, बात हो रही थी, हमने ये बात कर ली कि Self-study.
जी। Physical और ऑनलाइन के हवाले से मैं ज़रा बात कर लूँ।
जी सर,
सर फ़िज़िकल में देखें Pros and Cons तो हर जगह होते हैं। फ़िज़िकल में फ़ायदे ये हैं कि आप फ़िज़िकली रोज़ाना जा रहे होते हो, टीचर से मिल टीचर से मुलाकात हो रही है, टीचर को आप टीचर फेस आपके पास है।
टीचर को देख रहे हैं, मिल रहे हैं,
लेकिन सर लेकिन कुछ हर्डल्स ऐसे हैं जो कि मुश्किल हैं उनको मैनेज करना, ख़ास तौर पे लड़कियों के लिए। जैसे कि आपने ट्रैवलिंग का ज़िक्र किया कि एक आने जाने की कॉस्ट लग रही है। चलें ठीक है, लड़का बाइक पे चले जाए, बेचारी लड़की हमारे यहाँ नहीं है ट्रेंड बाइक पे जाने का, गाड़ी में मतलब अकेले नहीं है उसके पास गाड़ी।
रोज़ाना करीम करना पच्चीस हज़ार रुपये सिर्फ।
हम्म। हर वक्त उसके लिए ब्रदर या फादर अवेलेबल नहीं है उसको पिक एंड ड्रॉप के लिए। फिर आना फिर जाना, आधा घंटा जाना आधा घंटा आना। कराची की ट्रैफिक में आप वो आधा घंटा अगर पीक टाइम में पाँच से सात के दरमियान है, वो एक घंटा हो जाएगा वो।
सर तमाम मुल्तान, लाहौर, आप किसी भी शहर को ले लें, तकरीबन कमोबेश ये मसाइल हर जगह एग्जिस्ट करते हैं।
फिर एग्जॉशन। हम्म हम्म। बिल्कुल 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 आप सही कह रहे हैं, एग्जॉशन। तो बेहतर ये नहीं है कि वो घर पे बैठ के टाइम कंस्ट्रेंट के बगैर, अब सुबह सात बजे क्लास लगी हुई, आठ बजे क्लास लगी, अब हमारा बच्चा तो उठ ही नहीं रहा, वो सो के उठ रहा है डेढ़ घंटे बाद, क्लास का डेढ़ घंटा निकल गया, वो भाई पहुंचा, सर क्या आपने क्या पढ़ाया सर ने क्या, हाँ तो वो वहाँ का टॉपिक निकल गया।
और भाई ने छोड़ने जाता तो भाई तो वैसे नहीं उठ रहा।
अब टॉपिक कहाँ से रिपीट तो नहीं है, तो ऑनलाइन में क्या फैसिलिटी है, दोबारा से देख लिया, बार बार देख लिया। दिन में उठने की आदत नहीं है, दोपहर में पढ़ लिया, शाम में पढ़ लिया, रात में पढ़ लिया, अपनी आसानी देख के पढ़ लिया। कुछ बच्चे को आदत है यार मैं फजर के टाइम उठ के पढ़ता हूँ, बहुत अच्छी बात है, उस टाइम पढ़ो। कोई बच्चा चाहता है कि मैं ये टॉपिक देखा तो मैं ज़रा रिवाइज़ करना चाहता हूँ, देख लो। तो ऑनलाइन में फ़ायदे अपनी जगह। एक छोटा सा नुकसान ये है कि टीचर विजिबिलिटी उतनी ज़्यादा नहीं होती, लेकिन ये है कि वो ओवरकम की जा सकती है, इतना कोई बड़ा मसला नहीं है।
तो आपका आने जाने का टाइम बच गया, फिर आपका असेसमेंट जो आप कर रहे हो वो आपकी ऑनलाइन आपके सामने हो गई, फिर आपने उसके हाथ का चेकिंग कर ली। फिज़िकल में आप टेस्ट दोगे, छः दिन बाद आके आपको चेक होके मिलेगा, फिर उसमें मैनुअल है, गलती हो सकती है, सर मैंने तो ए सही लगाया था आपने गलत कर दिया, फिर वो मसले मसाइल। तो ऑनलाइन में आपको ये सारे फ़ायदे नज़र आ जाएंगे, ठीक। फिर फ़ीस भी आपको बनिस्बत फ़िज़िकल के कम मिलेगी, तो जो टाइम आपका ज़ाया हो रहा है वो टाइम ज़ाया होने से बच जाएगा। फिर टाइम स्पेस आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हो। तो ये फ़ायदे मैं समझता हूँ कि हैं।
सही।
लेकिन प्रॉब्लम ये है कि एक्सेप्टेबिलिटी आहिस्ता आहिस्ता मिल रही है। बहुत सारे पेरेंट्स समझ रहे हैं कि यार बच्चा मोबाइल पे लगा हुआ है, लेकिन कुछ उसमें अच्छे बच्चे भी हैं भाई, मोबाइल पे एजुकेशन यूज़ कर रहे हैं, वो पढ़ रहे हैं वो, और ये ज़्यादा आसान है सर, मैं समझता हूँ कि वो चलते फिरते पढ़ लेगा। अगर लेट से उसको बीच में आधा घंटा एक घंटा फारिग मिल रहा है तो वो उस आधे एक घंटे में कोचिंग जाकर नहीं पढ़ सकता, लेकिन वो ऐप खोल के या ऑनलाइन प्लेटफॉर्म खोल के वो एक आध टॉपिक रिवाइज़ कर सकता है, बीस पच्चीस एम सी क्यू सॉल्व कर सकता है, वो टाइम अपना यूटिलाइज़ कर सकता है।
सही।
अब कोचिंग जाने का मतलब है आधा घंटा, लड़कियों की बात करें आधा घंटा पहले वो तैयार होंगी, फिर वो जाएंगी, लड़के जो है ना वो जाएंगे, आधा घंटा ज़ाया, फिर वहाँ क्लास लेंगे, फिर एग्जॉस्ट वापस, तो एक घंटे की क्लास तीन घंटे की बन गई। जबकि यहाँ पर लेट से वो किसी चीज़ का वेट कर रहा था, उसके बाद आधा एक घंटा फारिग था, उसने कहा फारिग बैठने से बेहतर है मैं कोई असेसमेंट सॉल्व कर लेता हूँ, तो वो टाइम इसका यूटिलाइज हो रहा है।
सही।
ये एक बड़ा फ़र्क है मैं समझता हूँ।
सही सही।
आहिस्ता आहिस्ता इसको एक्सेप्टेंस मिलेगी।
सही। और सर मैं समझता हूँ मैंने जो रुझानात देखे, चूँकि हम इंटर एकेडमी के अंदर बच्चे हमसे फ़र्स्ट ईयर भी पढ़ते हैं, सेकंड ईयर भी पढ़ते हैं, एप्टीट्यूड भी पढ़ते हैं, मैंने बड़ी तादाद में ये देखा कि वो बच्चे जो रेगुलर Physical अकेडमी के अंदर फ़र्स्ट ईयर सेकंड ईयर कर रहे थे, उन्होंने प्रेफर किया एप्टीट्यूड को ऑनलाइन करना। ये मैंने रुझान बहुत देखा है कि फ़र्स्ट ईयर सेकंड ईयर में तो उन्होंने उनका एक एक रूटीन था, वो जा रहे थे आ रहे थे, लेकिन मैंने देखा कि अमूमन बहुत सारे बच्चे जो बहुत अच्छे कोचिंग सेंटर्स में थे, नामी गिरामी कोचिंग सेंटर्स में थे, जब एप्टीट्यूड की बात आई तो मैंने ये नोट किया कि उन्होंने प्रेफर किया ऑनलाइन।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
मैं इसलिए नहीं कह रहा अगेन कि हम यहाँ My Inter Academy से इंटरव्यू ले रहे हैं, हम हम वही बात कर रहे हैं जो जो इस वक्त हमने ऑब्जर्व किया है आ, कि फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर बच्चा जा रहा था, लेकिन एप्टीट्यूड को मैनेज करने के लिए, चूँकि एप्टीट्यूड का जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो चैलेंज ये है कि इसको आपको फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के साथ चलाना है।
हम्म।
तो जब आप उसको फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के साथ चलाना है तो डेफिनेटली फिर आपको
तो आप सोचें फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के लिए भी आप फिजिकल क्लासें लेने जा रहे हैं, फिर आप घर आए, फिर आप एप्टीट्यूड के लिए गए, वीकेंड पे जा रहे हैं या वीक डे पे जा रहे हैं, तो मैनेज करना वाकई में एक मुश्किल काम होता है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली वो मैनेज करना मुश्किल काम है, लेकिन having said that it is not necessarily.
Sir main problem जो साथ में फिज़िकल मेंटेन करने का जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो है क्लैशेस।
जी जी।
सर हम जब एप्टीट्यूड पढ़ाते हैं तो बच्चा ये रोता है, सर मेरी फर्स्ट ईयर की क्लास है मैंने चले जाऊँ, सर सॉरी सेकेंड ईयर की क्लास है मैं निकल जाऊँ, अब सेकेंड ईयर पढ़ा रहे सर भी एप्टीट्यूड की क्लास है निकल जाऊँ, तो बच्चा बेचारा घन चक्कर बन जाता है।
वो यहाँ से निकले वहाँ जाए, वहाँ से निकले यहाँ जाए, तो वो उसके लिए आसानी क्या होगी कि यार मैं इंटर यहाँ फिजिकल पढ़ लेता हूँ, ए लेवल्स फिजिकल पढ़ लेता हूँ और एप्टीट्यूड मैं ऑनलाइन देख लूँगा। और उसमें क्या है, वही टाइम वाली बात, टाइम स्पेस उसके पास ईजी है, तो अपनी क्लास के मुताबिक उसने एडजस्ट कर लिया अपनी टाइमिंग कि यार मैं शाम तीन से पाँच जो है ना कोचिंग जा रहा हूँ, छः बजे के बाद एप्टीट्यूड पढ़ लिया करूँगा।
सही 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 सही।
जबकि छः बजे के बाद उसको कोई इदारा एप्टीट्यूड नहीं करवा रहा, वीकेंड पे करवा रहा है एग्जाम से पहले, वीकडेज में करा रहा है, मॉर्निंग कॉलेज डिस्टर्ब हो रहा है, तो यहाँ टाइम जो स्पेस है उसको बड़ा खुला मिल गया।
सही है। सही है सही है सही है। सही फिज़िकल में कॉन्फ्लिक्ट होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं ज़्यादा होते हैं।
ज़्यादा है।
अम, अच्छा है।
तो टाइम अपनी मर्ज़ी का भी नहीं मिल रहा ना सर।
<laughs> सही सही।
संडे की सुबह आठ बजे नौ बजे जाना है, अब आपसे बोलूँ संडे की सुबह नौ बजे उठना है, आप बोलेंगे यार एक दिन तो सोने का मिलता है, सोने दो।
सही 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 सही। अ, तो हैविंग सेड दैट जो सर से बात हो रही थी अगर मैं उसको थोड़ा सा कंक्लूड करूँ उस बात को तो उसमें मैं ये समझता हूँ कि बच्चे को ख़ुद ये डिसाइड करना ज़रूरी है कि उसके लिए क्या ऑप्शन बेस्ट है।
बिल्कुल।
सेल्फ एकेडमी एकेडमी के अंदर फ़िज़िकल या ऑनलाइन तीनों ऑप्शंस के प्रोस एंड कॉन्स मौजूद हैं। ये बच्चे पे डिपेंड करता है ये बच्चे पे डिपेंड करता है और तीनों ऑप्शंस अच्छे या बुरे हो सकते हैं तीनों ऑप्शंस।
डिस्कस किया हमने।
मिसाल के तौर पे आपके घर के बिल्कुल पास एक बेहतरीन एकेडमी मौजूद है आपका टाइम मैच कर रहा है आपकी ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट नहीं है चीज़ें नहीं है इससे बेहतर कोई चीज़ ही नहीं है इससे बेहतर कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास।
हाँ बेहतरीन, कोई ऑप्शन नहीं है इससे अच्छा। बिल्कुल सही कह रहे हैं।
लेकिन अगर आपको आ, सर मैं आपको बताऊं हम चूँकि बच्चों को आ, सिर्फ इंटर नहीं सी ए सी सी हमसे बच्चे पढ़ते हैं। आ, एक बच्ची हम हमसे सी ए का कोर्स कर रही थी उसने बताया कि सिर्फ करीम में उसका पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ उसकी उसकी फ़ीस फ़ीस तो नहीं उसका उसका किराया जाता है। मैं सर सुन के हैरान हो गया क्योंकि वो जो कोर्स कर रही थी उसका जो फ़ीस थी वो तकरीबन पंद्रह हज़ार रुपये चार महीने की थी। तो मैंने ये सोचा कि इस पंद्रह हज़ार के लिए के लिए इस बच्ची ने इंस्टीट्यूट के अंदर लाख रुपए खर्च किया। अच्छा वो अफोर्ड कर सकती थी तो उसके लिए ये मैटर ही नहीं करता था, लेकिन जो अफोर्ड नहीं कर सकता उसके लिए कितना बड़ा ये चैलेंज है।
हम्म। बहुत बड़ा अमाउंट है।
और हम जब देख रहे हैं कि ख़ुद ट्रांसपोर्टेशन हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज बन रहा है दो वजूहात की बिना पे।
हम्म।
एक तो सर पेट्रोल की प्राइसेस नहीं रुक रही, दूसरा मसला ये है कि जो क्वालिटी ऑफ ट्रांसपोर्ट है वो बड़े बड़े शहरों में, कराची जैसे शहर में जब आप चिंची और उसके ऊपर ट्रैवल करते हैं तो आप एक तो क्वालिटी ऑफ ट्रांसपोर्टेशन भी नहीं है, दूसरा इतना सेफ भी नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो उसके अंदर अगर आपकी ट्रांसपोर्टेशन और कम्यूट का डिस्टेंस बढ़ रहा है तो वहाँ पे मैं ये समझता हूँ कि ऑनलाइन ऑप्शन एक अच्छा ऑप्शन है। लेकिन अगर आपके गली मोहल्ले के अंदर एक अच्छी कोचिंग अकेडमी मौजूद है तो उससे बेहतर कोई चीज़ नहीं है। और अगर आप इतने अच्छे हैं पढ़ाई के अंदर कि आप मैनेज कर सकते हैं तो आप खुद अपनी चीज़ों को लेकर चल सकते हैं।
बिल्कुल सही कह रहे हैं सर। मैं ये कहूँगा पढ़ाई में अच्छे होने के साथ अच्छे मैनेजर भी हैं, तो Self-study करें भाई।
हाँ
अच्छा स्टूडेंट ज़रूरी नहीं है कि अच्छा मैनेजर भी हो।
सही, बिल्कुल सही कह रहे हैं। टाइम मैनेजमेंट जो है खुद
मैं ये समझता हूँ उसके ऊपर कोई एक छोटा सा मैनेजर चाहिए उसको, उसको मैनेज करके दे या ख़ुद से मैनेज करे वो।
सही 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 सही। आ, सर हम हम तकरीबन कमोबेश अपनी सारी चीज़ों को कवर कर चुके हैं। We are about to conclude our program. कोई आपका मैसेज हो बच्चों के लिए, कोई आप बात करना चाहते हो?
सर मैं तो बस एक ही मैसेज दूंगा कि don't drop this opportunity for applying in NUST, ठीक है।
If you are in second year.
इसको इसको छोड़े नहीं, यू विल रिग्रेट। ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं मेरे यार, अच्छा मेरे स्टूडेंट बिल्कुल दोस्तों की तरह यार, एहसन भाई गलती कर दी, NUST का टेस्ट नहीं दिया, ग्रेजुएशन के दो साल बाद, इंटर किए हुए छः साल हो गए उसको, याद आ रहा है NUST का टेस्ट देना चाहिए था एहसन भाई, NUST पढ़ा रहा है साथ में, फिर एहसन भाई गलती कर दी अपने टाइम पर, NUST का टेस्ट नहीं दिया यार। तो वो रिग्रेट नहीं होना चाहिए।
सही है,
नहीं हुआ यार, मुझे नहीं है, मैंने मैंने दिया था, नहीं हुआ मेरा, कोई बात नहीं, अल्लाह ताला ने कुछ अच्छा रखा था मेरे लिए, लेकिन मुझे ये रिग्रेट नहीं किया NUST में दिया ही नहीं था मैंने।
सही है, सही है।
जिसने नहीं दिया उसको रह जाता यार काश शायद मैं पहुंच जाता। जो काश है ना, ये सर बड़ा दुख देती है।
बहुत ही खूबसूरत बात की आपने। आ, काश ज़िंदगी में नहीं होना चाहिए। ज़िंदगी में आपको डेफिनेटली आपका इख्तियार होना चाहिए और आपको बहुत सारे काश अपनी ज़िंदगी के आखिरी लम्हात के लिए बचा के नहीं रखने चाहिए।
हम्म, बिल्कुल।
आ, सर एहसन बहुत शुक्रिया, आ, बहुत मज़ा आया आपसे बात करके। स्टूडेंट्स तो स्टूडेंट्स तो डेफिनेटली आपका आपके लेक्चर्स को एंजॉय करते हैं और मैं ख़ुद हैरान होता हूँ कि अमूमन फ़िज़िकल स्पेस में डायरेक्टली इंटरेक्ट कर रहे हैं तो वहाँ तो बच्चे फिर भी आ, एक ह्यूमर को चीज़ों को ले रहे होते हैं, लेकिन मैं ये लाज़मी कहूँगा कि आप सर की हमारे पास Free trial मौजूद है, ऑनलाइन यूट्यूब पे वीडियोस मौजूद हैं, आप ज़रूर जाके Sir Ahsan Patel को देखिएगा।
सेम ईयर, सेम ईयर।
जितने मज़े से ये आपको मैथ्स पढ़ाते हैं, मैंने ऐसे टीचर्स कम देखें और ख़ास तौर पे एप्टीट्यूड के अंदर, क्योंकि एप्टीट्यूड के अंदर सिर्फ पढ़ाई और कॉन्सेप्ट नहीं है बल्कि टिप्स, ट्रिक और टाइम मैनेजमेंट, ये चीज़ें इसका साथ हो जाती हैं। तो जब ये चीज़ें साथ होती हैं तो मैं बहुत अच्छी लफ्फ़ाज़ी कर सकता हूँ, मैं बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट समझा सकता हूँ, लेकिन एक मिनट के अंदर उसको क्विकली सॉल्व करना है, ये बहुत मुश्किल होता है। विद दिस नोट इंशाल्लाह see you some more time, और हम अगली सीरीज़ में सर और चीज़ें लेके आएंगे, एक एक चीज़ पे डेप्थ पे बात करेंगे ताकि
बिल्कुल बिल्कुल सर, ऐसी बहुत सारी universities हैं NUST के अलावा भी जिनके बारे में बच्चों को पता ही नहीं है सर।
तो हम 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 एक एक यूनिवर्सिटी पे बात करेंगे, हम अपने सेशंस करेंगे
हम डिफरेंट ऑप्शंस देंगे बच्चों को
ताकि बच्चों के पास ऑप्शंस मौजूद हो।
ऑप्शन मौजूद हों।
और
एक ट्रेंड ये चल गया यार कि हमारे पास सिर्फ एक दो universities हैं, ऐसा नहीं है, बहुत सारे ऑप्शंस हैं। और खुदा ना खास्ता अगर आपका NUST में नहीं होता तो और ऑप्शंस भी हैं आपके पास।
बहुत शुक्रिया sir, thanks a lot, see you इंशाल्लाह सम मोर टाइम इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम। Thank you.
Thank you.